हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है राहुल कुमार और आप देख रहे हैं मेरे चैनल gtgarden को। ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये गुड़हल का पौधा है और इसमें आप फ्लावरिंग देख रहे हैं। फ्लावर का साइज़ देखें और फ्लावर देखें किस तरीके के फूल खिला हुआ है और कितने बड़े साइज़ का ये गुच्छा वाला गुड़हल का पौधा है, आपके डबल जिसको बोल सकते हैं वही वाला, और कितने भर के फ्लावर आ रहे हैं और पौधे किस साइज़ के गमले में लगा है। तो मैं दिखा दूँ, ये चौदह इंची का सीमेंट का पोट है, चौदह इंची से कम ही है। और इसकी जड़ की मोटाई आप देखिए किस प्रकार है, यहाँ से देखिए, ये देखिए यहाँ से डीप पुनिंग किया हुआ है और एक बोनसाई टाइप का पौधा है और ये जड़ है और इसके गमले में ये मिट्टी है। मैंने किस प्रकार की मिट्टी लगा डाला है और किस तरीके से इस प्लांट की केयर करता हूँ और कौन सा फर्टिलाइज़र डालना है आपको जो इस तरीके से फ्लावर आपका है। तो आप फ्लावर गिनते गिनते देखिए, कली भी बहुत सारे हैं और फ्लावर भी बहुत सारे हैं और पूरे साल ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ दिसंबर में थोड़ा सा फूल देना बंद करता है, दिसंबर और जनवरी में, बाकी आपको नौ से दस महीने तक कंटिन्यू इस तरीके से फूल देता ही रहेगा। तो फूल का साइज़ भी आप देख सकते हैं। तो मैं बता दूं कि आपको इस तरीके से किस तरीके से इसको केयर करना है। जैसे ही देखिए सबसे पहला टिप्स, तो इसमें देखिए इसमें कली नहीं है यहाँ पे, तो ये इसमें कली नहीं है तो इसको क्या करेंगे, यहाँ से कटिंग कर देंगे। यहाँ से कटिंग करने के बाद क्या होगा, यहाँ से डबल ब्रांच निकलेगा। तो आप देख रहे हैं कि कितने सारे ब्रांच हैं इसमें। तो सब जगह कटिंग कर कर के ही मैंने ब्रांच को बनाया है और एक बोनसाई टाइप का पूरा गोल गोल जो पौधा हो जाता है उस टाइप का पौधा हो गया है। तो ये तो हुआ कटिंग का बात है। दूसरा टिप्स क्या है, दूसरा टिप्स ये है कि इसको फुल सनलाइट में रखें, चाहे कितनी भी धूप हो, पचास डिग्री टेम्परेचर क्यों ना हो, इसको फुल सनलाइट में रखें। भले ही धूप में ये पौधा आपको मुरझाया लगेगा, लेकिन जब शाम होगा तो ऑटोमेटिक खिल जाएगा। और गर्मियों के दिनों में आप सबसे विशेष बात का ध्यान रखना है कि इसको पानी जो है एकदम शाम के समय दें। जैसे ही सनसेट होता है, शाम होता है, सन डूब जाता है, उसके बाद ही इसमें पानी डालना है आपको। और दो बात हो गया। और तीसरी टिप्स क्या है कि इसके गमले के जड़ की जो मिट्टी है, ये मिट्टी आपको सही से बनाना है। तो मिट्टी में क्या मिलाना है, तो नॉर्मल गार्डन सॉइल आपको साठ परसेंट लेना है। जब पौधा आप लगाते हैं नर्सरी से या फिर कटिंग लगाते हैं, ये इसको तो मैंने कटिंग से ग्रो किया था, तो साठ साठ परसेंट आपको क्या लेना है, garden soil, normal garden soil, और उसमें बीस परसेंट सड़ा हुआ बर्मी कंपोस्ट मिलाना है, गोबर का बर्मी कंपोस्ट या सब्जी वेस्ट का बर्मी कंपोस्ट, ये दो चीज़ हुआ। और तीसरा चीज़ क्या मिलाना है, बीस परसेंट आपको कोकोपीट नहीं मिलाना है इसमें, ठीक है ना। बीस परसेंट आपको बालू जो होता है, रेत होता है, उसको घर बनाने के लिए जब चाला जाता है तो उससे कंकड़ मोटे मोटे निकलते हैं, छोटे छोटे गिट्टी, वो मिला दें ताकि आपका मिट्टी जो है हल्का बने और पानी ज़्यादा देर तक रहे ना। अभी मैंने इसमें पानी डाला है, तो ये रात के समय पानी डाला है तो अभी गीला है क्योंकि ये सुबह का टाइम है, ठीक है। तो ये दिन में ऑटोमेटिक पानी खींचते रहता है पौधा और फूल एकदम देखिए भर के और कली भी भर के। तो और भी गुड़हल के पौधे हैं, सब में मेरा भर के फ्लावरिंग आता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं मोस रोज जिसको पोटुलुका बोलते हैं, इधर रजनीगंधा देख लीजिए, और भी बहुत सारे फ्लावर है। तो जैसे बगोनबिलिया है, इधर गुड़हल का पौधा है, देख रहे हैं थोड़ा दूर है गली में, तो गुड़हल का भी ये बादामी कलर का गुड़हल। ये तो हो गया मिट्टी बनाने के बाद। तो तीन टिप्स बता दिया। चौथा टिप्स क्या है इसमें कि इसमें महीने में एक बार फर्टिलाइज़र डालना है। तो कौन सा फर्टिलाइज़र डालना है? कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र बाज़ार से लाके नहीं डालने। सबसे ज़रूरी होता है पौधे में फास्फोरस की। तो अगर मिट्टी में आपके पास बॉन मिल है जिस समय पौधा लगा रहे हैं तो उस समय बॉन मिल मिला सकते हैं इसमें दो से तीन चम्मच इतने बड़े गमले में। अगर बॉन मिल नहीं, सबके पास नहीं होता है, तो पत्थर का चूरन जो बालू चाल के मैंने बताया था कि रेत चाल के उसका कंकड़ मिलाएंगे तो उसमें भी हल्का फास्फेट पाया जाता है, फास्फेट या फास्फोरस जो भी बोल सकते हैं। तो इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र देना है? फर्टिलाइज़र ये देना है जिसे केले का छिलका होता है, सबसे इम्पोर्टेंट तो वही होता है केले का छिलका, या फिर आपके पास घर में कोई भी फल का छिलका होता है। फल का छिलका मतलब चीकू, संतरा, पपीता, कुछ भी फल का छिलका है, उसको पानी में भिगो के रखें कितने दिन के लिए? दस दिन। दस दिन के बाद ये जो छिलका है आपका पूरा गल जाएगा और गलने के बाद उसका जो पानी होता है, एक लीटर वो फर्टिलाइज़र को आप पाँच लीटर पानी में मिक्स करें और महीने में एक बार गमले के जड़ में एकदम भर के दें, ठीक है, एकदम भर के दे, देना है और महीने में मात्र एक बार देना है, वो हमके शाम के समय दें। और फिर देखिए आपका ग्रोथ एकदम बहुत ही ज़बरदस्त होता है और फ्लावरिंग का साइज़ एकदम बड़ा होगा फ्लावर, और एकदम बहुत देर तक फ्लावर खिला रहेगा। गुड़हल में ये होता है, देसी गुड़हल जो होता है सुबह फ्लावर खिलते हैं, शाम होते होते झड़ जाते हैं। लेकिन जब ऐसे फर्टिलाइज़र का आप इस्तेमाल करेंगे तो ये देसी गुड़हल भी रात तक आपका फूल खिला रहेगा, सुबह जाके ये मुरझाएगा। और हाइब्रिड जो फ्लावर होता है वो तो अगले दिन तक भी खिला रहता है। तो इस तरीके से देख रहे हैं किस तरीके से मेरा एकदम फ्लावर भर के है और फ्लावर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरीके से आप लगाएं कटिंग से या नर्सरी से ख़रीद के किसी भी तरह का गुड़हल पौधा, और इस तरीके का जो मैंने बातें बताई वो उपयोग करें तो आपका जो पौधा एकदम ज़बरदस्त होगा, घना होगा, ग्रोथ अच्छा होगा और फ्लावरिंग एकदम भर के देगा। इस तरीके से देख रहे हैं किस तरीके से। तो मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। ये गुड़हल पौधे के लिए बेस्ट टिप्स था। लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.